जहन बच्चों, यह छोटा सा वीडियो है जिसमें मैं आप लोग के साथ डिसकस करने वाला हूँ बी ये पार्ट सेकंड का ये पेपर है और सेकंड का ये बैसिकली सेकंड पेपर है जिसमें हम लोग इंपोर्टेंट कुश्चन के उपर चर्चा करेंगे उम्मीद करता हूँ कि पहला पेपर आपका अच्छा हुआ होगा और वही तीन सेक्षन है ए बी और सी और जैसा कि मैंने पहले ही का आता कि प्रैवेट और रेगुलर का अलग अलग पेपर आता है तो जो भी मैं इंपोर्टेंट कुश्चन बताओं वह आप लोग पिछले सा का पेपर है उससे थोड़ा सा तुलना जरूर कर लेना उसकी क्योंकि वहां से आपको काफी हल्प मिल जाएगी बहुत इंपोर्टेंट इसलिए है ये क्योंकि कुश्चन जो है बहुत ज्यादा यहां पर मिलते हैं और यहां से नंबर भी अच्छे आएंगे इसमें आपको लिखते टाइम पर एक तो मैप यदि आप लोग राजिस्तान का बना सकते हो चुकि राजिस्तान का है तो राजिस्तान का मैप यदि आप बनाओगे तो आपके नंबर भी बहुत अच्छे आएंगे इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें यूनिट वाई जब पढ़ र तो है यूनिट फोर जो है वो बहुत इंपोर्टेंट है और यहां से आप लोगों को यह करना चाहिए मुझे लगता है कि एक तो इंट्रीकेशन आफ राजिस्तान यानि राजिस्तान का एक ही करण है यह बहुत अच्छा कुश्शन बनता है इसको बहुत अच्छे से है कि पीजट मूमेंट इन राजिस्थान स्पेशल रेफरेंश टू विजुलिया और बराड दो जगें के जुह है जो किसान आंदोलन है उनको आप लोगो को इसमें देखना है विजुलिया बालों को इसपेशल देखना है और प्रजा मंडर आंदोलन भी आप जरूर सकता है यूनिट फिफ्थ जो है वहां से भी एक कुशन बड़ा आने की संभावना है और बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊं देखो पहला कुशन तो यह आएगा कि राजिस्तान के जो है चित्रकला की बिभिन जो सेली जो इसकूल है वो कौन-कौन से जिसमें अच्छे से रीट करना है इसके बाद जो मुझे लगता है वो यह है कि भक्ति आंदोलन के उपर एक कुशन बनता है भक्ति आंदोलन यह भी 20 नंबर का कुशन इसमें से आएगा तसका भी आएगा तो यह 60 नंबर दो यूनिट आपकी कंप्लीट कर रही है भक्ति मुमेंट जो है राजिस्तान में बक्ति आंदोलन किस प्रकार से चला है और इसको मीरा संत दादू सूफिज मिन राजिस्तान के साथ कॉलेबरेट करके आप लोग को पढ़ना है पिछले साल के पेपर से आप लोग थोड़ा सा इसको और आइडिया लगा लेना इसके बाद थोड़ा है वो यह कि पहला कुश्चन तो यह एक्जाम में आने की पूरी संभावना है कि उन 1857 की करांती के कारण कोटा के संधर में उसके क्या कारण थे क्या पढ़नाम रहे यह कुश्चन तो यह बनता है यहां पर इसके अलापर मुझे जो लगता है वो यह कि माराठाओं का जो इश्यू है राजपूतान के साथ उसको आप लोग माराठा और राजपूत संबंदों के उनकी लड़ाईयों के रिजल्ट और जो कारण है उनको थोड़ा सा यहां पर ज्यादा अच्छे से पढ़ोगे तो एक कुश्चन आपको यहां से मिल जाएगा य आप लोग देखो उपर के तीन पढ़ लो अपलोग मुझे जो लगता है वो उपर के तीन पढ़ लो तो नीछे वाले को आप लोग छोड़ सकते हो क्योंकि वह बहुत बड़ा लग रहा है मुझे इसलिए मुझे लगता है कि अचीमेंट आफ मारना कॉमबा की उपलब्द और उसके बाद जो मुझे लगता है थोड़ा सा आपको महारणा प्रताप आप मेवार एंड राब चंदरसेन के ऊपर भी थोड़ा सा आप लोग देख सकते हो तो यह कुश्चिन है जो मेरे साम में काफी इंपोर्टेंट बनते हैं यूनिट फर्स्ट की यदि हम लोग बात करें तो बैरियस थ्योरीज ऑफ ओरिजन ऑफ राजपूत राजपूतों के उद्वब के सिध्धानत आप लोग को अच्छे से रीड़ करने चाहिए और एक पहला जो टाउपक है ना आउटलाइन टू प्रो हिस्टोरिक कल्चर इसम मंदित जो सब्विता हैं उनको उनकी जो साइट से उनको देखें और मैं प्राजिस्थान का आप लोग इस पूरे पेपर में बनाऊगे तो यह पेपर अच्छा होगा और अच्छे नमबर आएंगे आप सभी को सुपकामना है विशिंग यू एल अवेश्ट और गुड़ आपी च लो आपटू और कोई लोगा है विशिंगल मैं लोगां धेचने किता है लोग एल ऑफ यह पिजऽ होगा हैं थेयर।